जो बिहार के बाहर जो फंसे हमारे श्रमवीर, जो कोरोना के योद्धा हैं, मजदूर जो हैं, प्रवासी मजदूर जो हैं वो फंसे हुए हैं, उनको बिहार लाने का काम हो। इसके लिए चाहे तन मन धन जो लगे हम लोग पूरी तरीके से लगाए हुए हैं। और आपको एक सूचना देना चाहेंगे कि एक गाइडलाइंस आया है जो कि गृह मंत्रालय का है और mha का गाइडलाइन है। और mha के गाइडलाइन आपने देखा होगा कि नीतीश कुमार जी ने जो नियमों का हवाला शुरू में पहले जो देते थे कि mha जो है हस्तक्षेप करके जो है उन्होंने कहा कि हमारे हस्तक्षेप से जो है mha ने गाइडलाइन में तब्दीली लाई और उसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने धन्यवाद भी किया था होम मिनिस्ट्री को कि आप लोगों ने गाइडलाइन बनाई है, इससे जो है बसेस या ट्रेन जो यातायात जो मजदूर जो बाहर फंसे हैं वो वापस आ सके। अब नीतीश जी और सुशील मोदी कहते थे कि भाई ये बिहार सरकार और नीतीश जी की हस्तक्षेप के वजह से जो है गाइडलाइन में तब्दीली हुई है। तो मैं आपको एक सूचना देना चाहूँगा कि एक और गाइडलाइंस आई है जो अजय भल्ला हैं, आई ए एस ऑफिसर हैं, वो मिनिस्ट्री होम मिनिस्ट्री के हैं, उनके द्वारा एक और गाइडलाइंस आई है होम मिनिस्ट्री की। मैं आपको दिखा दूं, साफ तौर पे आपको दिख रहा होगा, ये गाइडलाइंस है और लाल में जो ब्रैकेट करके जो है इसमें जो डिटेलिंग है जो मैं आपको साझा करूंगा ये बताऊंगा। Aforesaid orders is meant for such distressed persons but does not extend to those categories of person who are otherwise residing normally at places other than the native places for purpose of work, et cetera, and who wish to visit their native places in normal courses. यानी ये जो गाइडलाइन है साफ तौर पे ये बताता है कि जो बिहार के बाहर जो गरीब मजदूर जो फंसे हुए हैं और जो घर वापस आना चाहते हैं, वापस अपने घर आना चाहते हैं बिहार, इनको अनुमति नहीं दी गई है, इनको परमिशन नहीं दिया गया है।
पहले एक गाइडलाइन आया था जिसमें कि छूट दी गई थी, जो नीतीश कुमार जी श्रेय दिखा रहे थे कि मेरे कहने से जो है गाइडलाइन में mha ने परमिशन दिया। अब हम आपको बताते हैं कि अब जो है, आज नीतीश कुमार जी रेलवे का हवाला दे रहे थे, हम लोगों ने पचास ट्रेन जो है किराया नीतीश कुमार जी को कहा कि आप ले लीजिए और हमारे बिहार के लोगों को लाइए। उसमें भी नीतीश कुमार जी कहते हैं कि सरकार जो है पैसा नहीं देगी। प्रत्यय अमृत कहते हैं, जो नोडल अधिकारी हैं, वो कहते हैं कि सरकार पैसा नहीं देगी। अब कहते हैं हमारे दबाव में, हम लोगों के दबाव में कि जो है किराया जो है आने के बाद देगी सरकार, लेकिन अभी जो किराया वो दे दे। रेलवे मिनिस्ट्री कहती है कि किराया स्टेट को एडवांस में खरीदना है और टिकट भी एडवांस में खरीदना है और किराया जो है रेलवे को देना है। कोई भी रेलवे स्टेशन पे टिकट नहीं मिल रहा, जब टिकट मिल ही नहीं रहा तो आएंगे कहाँ से? और टिकट बिहार सरकार कहती है कि हम जो किराया जो है हम आने के बाद देंगे। अरे आएंगे तभी तो जब उनको टिकट मिलेगा। तो हम लोगों के दबाव में जब हम लोगों ने कहा तो वो कहते हैं कि ठीक है आने के बाद पैसा देंगे, ठीक है, बड़े खुल करके कह रहे हैं। लेकिन मेरा प्रश्न है कि ये जो गाइडलाइन अब आया है, अभी तुरंत मिला है मुझे, ये बिहार सरकार, ये केंद्र सरकार द्वारा जो है ये लिखा गया है कि जो मजदूर जो बाहर फंसे हुए हैं वो अगर घर जाना चाहे तो उनको ये अनुमति नहीं देंगे। अब मैं पूछना चाहता हूं नीतीश कुमार जी से कि आप किसके हस्तक्षेप से ये ऑर्डर निकाला गया? क्या ये आपका था, आपकी राय थी, क्योंकि आप उनको लाना नहीं चाहते? ये नया ऑर्डर किस लिए आया है? इस ऑर्डर में साफ तौर पे लिखा है कि किसी भी वर्कर को, जो मजदूर है, अगर नेटिव प्लेस घर जाना चाहता है तो उसको अनुमति नहीं है, लेकिन टूरिस्ट लोगों को है अनुमति आने में। ये पूरी तरीके से हमारे देश को, बिहार के लोगों को उलझा करके रखा है सरकारों ने, पूरी तरीके से कंफ्यूज कर रखा है। और साफ तौर पे ये मंशा दिखाता है कि सरकार की कोई मंशा नहीं है कि बिहार के लोग जो गरीब मजदूर जो बाहर फंसे हैं वो वापस आ सके। ये ऑर्डर है साफ तौर पे। इसमें लास्ट में आप देखिएगा, पढ़े होंगे, to chief secretaries of all states, ये निर्देश दे दिया गया। अब नीतीश कुमार जी से हम सवाल पूछते हैं कि किसके हस्तक्षेप से ये ऑर्डर निकाला गया? हमारी मजदूरों से बात होती है, सभी लोगों से बात हो रही है, वो कहते हैं भैया हम एक साल तक अब हम जाएंगे नहीं काम करने। जिस प्रकार का व्यवहार रवैया इन लोगों ने अपनाने का काम किया है, ये किसके दबाव में किया है? क्यों ऑर्डर ऐसा निकला है? कहां से खाएंगे वो मजदूर? कहां रहेंगे? रोड पर रहेंगे? गरीब है तो मरने के लिए छोड़ दो, बिहार के लोग हैं तो मरने के लिए छोड़ दो। ये डबल इंजन की सरकार है। केंद्र और राज्य में, बिहार में और केंद्र में आपका एन डी ए की सरकार है, यहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार है। मैं बस इतना ही कहना चाहता हूं नीतीश कुमार जी से, सारा किराया जो है अगर आप नहीं दे सकते तो हम लोगों से जितना बल पड़ रहा है हम लोगों का सहयोग लीजिए। हमने पचास ट्रेन और दो हज़ार बसेस का जो कहा है उसको तुरंत लाने का काम कीजिए। और किराया जो है आप स्पष्ट रूप से बताइए। रेलवे का गाइडलाइंस कुछ कह रहा है, आप कुछ और कह रहे हैं। कहां से लेगा मजदूर ट्रेन? आप एडवांस में ट्रेन, अगर आप कहते हो कि बिहार सरकार देगी तो आप टिकट जो है एडवांस में बुकिंग कराइए उनका रेलवे में। लेकिन अब तो कोई बहाना नहीं चलेगा। हमारे बिहार के मजदूर चाहे कन्याकुमारी से लेके कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक अगर फंसे हैं तो एक एक मजदूर को बिहार सरकार को वापस लाने का काम करना है। हम लोगों से जितना बल पड़ रहा है आपको, हम लोग लगातार सहयोग करते रहे इस कोरोना, इस महामारी में, सारे दिशा निर्देशों का पालन करते रहे। लेकिन आप लोग जो है उनके जिंदगी के साथ खिलवाड़ करने का काम कर रहे हैं। बिहार में भूख से छह लोगों की मौत हो गई है, कोरोना से चार लोगों की मौत हुई है। भूखे छोड़ दिया है लोगों को। अनाज वितरण में आपका जो है राशन वितरण में धांधली हो रहा है। ये गाइडलाइन आपको दिखाना चाहूंगा और ये मैं इसलिए कह रहा हूं, ये आज के पेपर में दैनिक भास्कर में आप पढ़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं दैनिक भास्कर में क्या छपा है। उस गाइडलाइन के बाद गाइडलाइन में संशोधन हुआ है। केंद्र गृह मंत्रालय ने कहा है वहीं घर लौट लौटेंगे, मतलब इसमें साफ है कि केंद्र गृह मंत्रालय की नई गाइडलाइन से बिहार के अट्ठाईस लाख प्रवासियों की घर वापसी हो गई मुश्किल। पढ़ सकते हैं ये नई गाइडलाइन कहां से आ गया? नीतीश कुमार जी बताए किसके हस्तक्षेप से ये नई नई गाइडलाइन है। इस दुख के घड़ी में हर एक राज्य के मुख्यमंत्री जो है सड़कों पे नजर आ रहे हैं, चाहे केरल के हों, बंगाल के हों, या झारखंड के हों, या राजस्थान के हों, या यू पी के हों, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री कहीं नहीं नजर आ रहे। पूरी तरीके से व्यवस्था चौपट हो गई, आइसोलेशन सेंटर्स बर्बाद हो गया है, बना ही नहीं है ढंग से, सफाई नहीं है, हाइजीनिक नहीं है, ना टेस्ट किट्स है, ना वेंटिलेटर्स है, ना डॉक्टर के लिए सुरक्षा। जब डॉक्टर की सुरक्षा के लिए पीपी किट्स नहीं दे सकते तो इलाज कौन करेगा? डॉक्टर को भी कोरोना हो जाएगा, इसलिए पीपी किट्स बहुत जरूरी है डॉक्टर के पास।
जितने भी योद्धाएं हैं कोरोना के, डॉक्टर हों, पुलिसकर्मी हों, सब्जी बेचने वाले हों, दूध बेचने वाले हों, फल बेचने वाले हों या अदर एसेंशियल सर्विसेज जो कर रहे हैं, उनको हम धन्यवाद देते हैं। लेकिन इस तरह का रवैया अपने लोगों के साथ, जो गरीब है, जिन्होंने सत्ता चुना, जिन्होंने बीजेपी के चालीस में से उनचालीस सांसद चुने, नीतीश कुमार जी को पंद्रह साल का मौका दिया, आपदा के घड़ी में जब उनका साथ देना चाहिए था, इस दुख के घड़ी में सहयोग करना था, गले से लगाना था, वहीं इनको मरने के लिए छोड़ दिया गया है। वापस वापस नहीं ला रही है सरकार। इसलिए आप सब लोगों से विनती है कि सरकार को जगाने का काम करें। कोई अधिकारी नोडल पदाधिकारी इन लोगों ने बना रखा है, सबके नंबर ऑफ आते हैं और सवाल विपक्ष से पूछा जाता है। हम लोगों से जितना बल पड़ रहा है हम लोग कर रहे हैं। आप बताइए कब चेक देना है नीतीश कुमार जी? पचास ट्रेनों का किराया राष्ट्रीय जनता दल देगी, बताइए कब भेजना है, आप स्वीकार कीजिए। लेकिन कोई सहयोग ही नहीं लेना चाह रहे विपक्ष से और ना किसी को सहयोग कर रहे। और गाइडलाइन से हम लोग बंधे हुए हैं कि राज्य सरकार की ही जिम्मेदारी है, वही टिकट खरीद सकते हैं रेलवे का। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, ये गाइडलाइंस आए हैं, कहां से गाइडलाइंस आए हैं? नीतीश कुमार जी को सवाल जो है, मैं चाहता हूं कि स्पष्ट रूप से सामने आकर के बिहार के सामने जो है झूठ जो बोलने का काम किया, जो अंधेरे में रखने का काम किया है, लोगों को गुमराह करने का काम किया है, आकर के माफी मांगना चाहिए और गलती को सुधार करके बेहतर काम करना चाहिए, लोगों की सेवा करनी चाहिए।